तो दोस्तों आज जून की तेरह तारीख है और आज का जो ये वीडियो है ये मेरे गार्डन के एक बहुत ही खूबसूरत से पौधे पर। अगर बात करूँ तो आज मैं आपके साथ ये बहुत स्पेशल वैरायटी है bougainvillea की, इसको शेयर करने वाला हूँ। मेरे पास ये काफ़ी समय से है। अगर अभी आप देखेंगे इस पौधे को तो ये पौधा ना होकर कह सकता हूँ कि एक टॉपियरी में ऑलमोस्ट रेडी हो चुका है। इसका जो बेस लाइन है वो भी बहुत अच्छा डेवलप हुआ है। तो सबसे पहले आपको अगर दिखाऊं तो इसको मैंने इस तरह से देखिए मिट्टी गमले में ग्रो किया है। तो ये क्ले पोट रहता है। क्ले पोट के अगर साइज़ की बात करूं, इसका लगभग जो साइज़ है वो बारह इंच का है। और ये देखिए इसका जो बेस लाइन मैंने कहा था, मेन स्टेम कहा था, ये देखिएगा इस तरह से इसके अंदर क्या है, थोड़ा सा एक आपको जो ट्विस्ट है वो दिखाई देगा। तो इस ट्विस्ट के साथ इसको जो है वो तैयार किया गया था। ये देखिए अब आपको क्लियरली जो है ये विजिबल होगा। तो बहुत खूबसूरत सा एक ट्विस्ट है इसके ट्रंक के अंदर। इसको आप कह सकते हैं कि धीरे धीरे एक या तो ये टॉपियरी में रेडी हो जाएगा या फिर इसको एक ब्रूम स्टाइल या अम्ब्रेला स्टाइल जो बोनसाई रहता है उस टाइप में भी आप काउंट कर सकते हैं। तो ये पर्सनल चॉइस रहती है। Bougainvillea एक सख्त जान पौधा रहता है, बिल्कुल हार्डी प्लांट जो पूरी धूप को पसंद करता है। इसका बेस मोटा होने के साथ साथ दूसरी इसमें ख़ास बात है, ये वेरीगेटेड वाली वैरायटी है। थोड़ा सा डिफरेंस रहता है वेरीगेटेड में और नॉर्मल वाली में। वेरीगेशन में जब रहता है पौधे के अंदर तो इसकी ग्रोथ थोड़ी स्लो रहती है। दूसरा इसमें जो फ्लावरिंग है वो थोड़ी कम रहती है दूसरे के बजाय। तो मैंने आपके साथ अपना वाइट वाला जो पर्ल वाइट जिसका नाम रहता है वो बहुत बार शेयर किया, जिसका मैं एक बॉन्साई डेवलप कर रहा हूँ, तो उसकी जो फ्लावरिंग है वो बहुत ज़्यादा रहती है। एक्चुअल में ये जो रहते हैं ये इसमें वाइट कलर में जो ये देख रहे हैं ये इसके फ्लावर्स रहते हैं और ये इसकी एक तरह से लीव्स रहती हैं जिसको स्पैथ बोलते हैं। वीडियो शेयर करने का मेन मोटिव क्या है? मोटिव ये है कि बहुत से कमेंट्स आ रहे हैं कि हमने अपने bougainvillea को जो है वो सनलाइट में रखा है लेकिन उस पर फूल नहीं आ रहे, उसमें केवल लीफी ग्रोथ जो है वो निकल कर आती है। तो क्या रीज़न है आज की वीडियो में बताऊंगा क्या आप कर सकते हैं, क्योंकि अभी गर्मी का मौसम है और जो गर्मी के बाद बीच में जब मानसून का समय आएगा तो मानसून का जो समय रहता है उस समय पर ये bougainvillea के जो पौधे हैं वो कम फूल देते हैं। अगर बात करूँ इनकी ट्रिमिंग के दो समय जो है वो बहुत सही रहते हैं। अगर आपके bougainvillea की जो शेप है वो सही नहीं है, bougainvillea के पौधे जो ब्रांचेज़ हैं वो अच्छे से ग्रो नहीं कर रहे, तो अगर आप उनकी ट्रिमिंग करना चाहते हैं तो दो समय कौन से सही रहते हैं। नंबर एक समय रहता है जब मानसून के मिड का समय रहता है, मतलब जब भी आपके एरिया में मानसून का टाइम रहे उस समय पर इसकी ट्रिमिंग कर दीजिए, बेहतर रहता है। क्योंकि ज़्यादा पानी मिलने से इसमें एक बात रहती है, अगर आप इस पौधे को ज़्यादा पानी देंगे तो ये पौधा जो है ये सन लविंग है, हार्डी है, लेकिन फूल कम देगा। उस कंडीशन में इसमें पत्तियों में जो ग्रोथ है वो ज़्यादा निकल कर आएगी। तो इसलिए इन पौधों को थोड़ा सा मॉडरेट वाटरिंग करना जो है वो सही रहता है। बहुत ज़्यादा पानी मत दीजिए, बहुत कम भी मत दीजिए, बस हल्की सी नमी जो है वो मिट्टी में बनी रहे।
तो जब मानसून का समय रहता है, पौधे को ज़्यादा मॉइस्चर मिलता है, ज़्यादा पानी मिलता है, बहुत चांसेस रहते हैं पौधे में जो फ्लावरिंग है वो कम रहती है, इसलिए वो परफेक्ट टाइम रहता है पौधे की ट्रिमिंग करने का। मानसून के मिड के समय आप इस पौधे की जो ट्रिमिंग है वो कर दीजिए। दूसरा समय रहता है जब पौधे की रेस्ट या डोरमेंसी के बाद जब ग्रोथ का समय आता है, सर्दी का मौसम इसका रेस्ट या डोरमेंसी का रहता है। तो सर्दी के बाद इस पौधे में फरवरी मिड या मार्च स्टार्टिंग जो है वो सही समय रहता है इस पौधे की ट्रिमिंग करने का, कटिंग करने का, उस समय पर कीजिएगा। तो अभी जो मेरा पौधा इधर से देख रहे हैं, ये थोड़ा डी शेप आपको दिखाई दे रहा है, तो इसकी बहुत जल्द मैं जो है वो ट्रिमिंग कर दूंगा। ट्रिमिंग के बाद इसकी जो ग्रोथ है वो अच्छे से निकल कर आएगी। बात करूं इसकी सॉइल मिक्स एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर रहता है अच्छी ग्रोथ के लिए, अच्छी फ्लावरिंग के लिए। तो अब सॉइल मिक्स के अंदर क्या इस्तेमाल किया जा सकता है? सॉइल मिक्स जब भी आप गमले में पौधे ग्रो करते हैं, वेल ड्रेन्ड तो रहना ही चाहिए, साथ में न्यूट्रिएंट रिच भी रहना चाहिए। ऐसे bougainvillea के पौधे को जो है वो कह लीजिए फॉस्फोरस और पोटेशियम ज़्यादा पसंद रहता है बजाय कि नाइट्रोजन के, क्योंकि हम इन पौधों को जो है वो फूलों के लिए ग्रो करते हैं, ज़्यादा लीफी ग्रोथ इनसे एक्सपेक्ट नहीं करते। लीफी ग्रोथ तो ज़्यादा मॉइस्चर मिलने से, जैसे मैंने आपको बताया मिट्टी के अंदर, वैसे इनकी जो लीफी ग्रोथ है वो निकल कर आ जाती है। क्योंकि जब भी आप सड़क किनारे इन पौधों को देखते हैं रोड साइड, वहाँ पर इसकी बिल्कुल कोई मेंटेनेंस नहीं की जाती, रोड साइड रहते हैं, कोई खास कोई इनको पानी नहीं देता, कुछ भी देखभाल नहीं की जाती, उस कंडीशन में ये पौधे अच्छे से फूलते फूलते हैं। तो यही कारण रहता है जो मैंने आपको बताया, इनको पानी थोड़ा सा मॉडरेट दीजिए। पोटेशियम देने का रीज़न है, फॉस्फोरस का रीज़न है, क्योंकि इनसे अगर आप मल्टीपल ब्रांचेस चाहते हैं, ब्रांचेस की ग्रोथ तेज़ चाहते हैं, तो वो काम जो है आपका फॉस्फोरस करेगा। तो फॉस्फोरस गमले में क्या रहता है, पौधे को न्यूट्रिएंट जो है वो लिमिटेड मिलते हैं, इसलिए फॉस्फोरस की सप्लाई गमले में ज़रूरी रहती है। तो आप इन पौधों को हर तीन महीने में, हर दो महीने में एक बार जो है वो फॉस्फोरस, अब फॉस्फोरस के तौर पर बोन मिल भी अच्छी रहती है, आप बोन मिल भी दे सकते हैं। बोन मिल जो दोस्त नहीं इस्तेमाल करते वो रॉक फॉस्फेट का इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आप दोनों ही इस्तेमाल नहीं करना चाहते, आप रेडीमेड कुछ ला कर देना चाहते हैं, तो आप उसकी जगह पर क्या है, डीएपी के कुछ दाने, उसमें थोड़ा सा नाइट्रोजन रहता है, ज़्यादा जो है वो फॉस्फोरस रहता है लगभग छियालीस परसेंट। तो गमले के साइज़ के अकॉर्डिंग आप डीएपी के लगभग लगा लीजिए दस से बीस दाने, जितना आपका गमला रहे उससे उसी अकॉर्डिंग जो है वो दाने डाल दीजिए। पोटेशियम ज़रूरी रहता है इन पौधों पर फूल ज़्यादा क्वांटिटी में लेने के लिए, फूलों का कलर अच्छा लेने के लिए और कह लीजिए शेप जो है वो अच्छी लेने के लिए। तो इस तरह से जो इनमें स्पैथ निकल कर आता है, पहले आप पौधे की ट्रिमिंग कीजिएगा मानसून के मिड के समय जिन दोस्तों के पौधों में फूल नहीं आ रहे, फिर आप पौधे के अंदर थोड़ा सा जो क्वांटिटी के अंदर है मानसून के एंड होते होते जैसी नई ग्रोथ आपको दिखाई दे वैसे इसके अंदर थोड़े से दाने डीएपी के और थोड़ा सा इसके ऊपर या तो एनपीके ज़ीरो ज़ीरो पचास जो रहता है उसका स्प्रे कर सकते हैं, एन पी के ज़ीरो बावन चौंतीस का स्प्रे कर सकते हैं। नहीं तो आप सिंपल पोटाश, आपको रेड पोटाश मिल जाती है, उसका एक ग्राम इसके गमले के अंदर स्प्रिंकल कर दीजिए। वो भी अगर आप काम नहीं करना चाहते तो अपने घर में घरेलू सामान रहता है केले के छिलके, जो कैल्शियम और पोटेशियम और फॉस्फोरस रिच रहते हैं, तो केवल थोड़े से केले के छिलके इसकी गमले की मिट्टी में दबा दीजिए, वो इन पौधों के लिए बहुत सफिशेंट रहेंगे। आपके पौधे अच्छे से ग्रोथ करेंगे, अच्छे से फूल भी देंगे।
तो बस दोस्तों आज की इस छोटी सी वीडियो में इतना ही। जल्द ही मिलते हैं किसी और नए टॉपिक के साथ, किसी और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye, happy gardening, take care.